हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आपका भाई लेकर आया न्यू Job ki khabar. तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर देना। एंड अगर आपको ये चैनल पर वीडियो हेल्पफुल लगे तो आप ये चैनल को इजीली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो सके। चलिए ये रिक्रूटमेंट के बारे में डिस्कस करते हैं। साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड की तरफ से 2023 की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है। कंप्लीट डिटेल में डिस्कस करने वाले इस वीडियो के अंदर आपका सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से रहने वाला है, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या रहने वाले हैं और जो भी आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो किस तरीके से रहने वाला है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना, जब भी आपके सभी क्वेश्चन एंड डाउट यहाँ आपके क्लियर होने वाले हैं। तो चलिए ये रिक्रूटमेंट के बारे में डिस्कस करते हैं। जो यहाँ आपको पोस्ट नेम देखने को मिलने वाले हैं वो mining sirdar technical supervisor grade C and deputy supervisor technical supervisory grade four के लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। टोटल जो वैकेंसी है, जो माइनिंग सिरदार पोस्ट है उसके लिए यहाँ आपको 350 पोस्ट पे यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। और जो deputy supervisor technical supervisory grade four है उसके लिए यहाँ आपको 55 पोस्ट पे यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। सैलरी की बात करें तो दोनों पोस्ट के लिए यहाँ आपको सेम सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। इकतीस हज़ार आठ सौ बावन रुपये यहाँ आपको पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। प्लस यहाँ आपको अदर अलाउंसेज भी आपको देखने को मिलने वाले हैं। आप यहाँ से कैटेगरी वाइज वैकेंसी को भी इजीली रीड आउट कर सकते हैं। एंड जो इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन है मैं आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर दूंगा। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो Telegram Page को ज्वाइन करके इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को आप इजीली रीड आउट कर सकेंगे। एंड अगर आप Telegram Page को ज्वाइन करते हैं तो जो वीडियो हम अपलोड नहीं करते उसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ भी हम Telegram Page पर प्रोवाइड करते रहते हैं। तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट Telegram Page को भी आप इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। और जो यहाँ आपका जॉब लोकेशन रहने वाला है वो छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश यहाँ आपका जॉब लोकेशन देखने को मिलने वाला है। जिसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो जो यहाँ आपका पहला पोस्ट रहने वाला है mining sirdar technical supervisor grade C, उसके लिए अगर आप टेन पास है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। बट अगर आपके पास माइनिंग सिरदार शिप सर्टिफिकेट है या अगर आपके पास वैलिड फर्स्ट एड या गैस टेस्टिंग का सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आपके पास थ्री ईयर का डिप्लोमा है माइनिंग इंजीनियरिंग में एंड अगर आपके पास ओवरमैन सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं फर्स्ट पोस्ट के लिए। और जो आपका सेकंड पोस्ट है उसके लिए अगर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर आपके पास टेन पास है एंड अगर आपके पास सर्वे का सर्टिफिकेट है तो आप सेकंड पोस्ट के लिए भी यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। जो आपका deputy supervisor technical and supervisor grade C post है उसके लिए भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। एंड जो इसमें आपको रिलैक्सेशन भी प्रोवाइड होने वाला है, आप यहाँ से रीड आउट भी कर सकेंगे। जो आपको रिलैक्सेशन प्रोवाइड होने वाला है वो ओबीसी के लिए आपको थ्री ईयर का रिलैक्सेशन देखने को मिलने वाला है। एससी एसटी के लिए यहाँ आपको फाइव ईयर का है और जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ आपको टेन ईयर का रिलैक्सेशन देखने को मिलने वाला है। एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम यहाँ आपको एटीन है और मैक्सिमम यहाँ आपको थर्टी ईयर की यहाँ आपको एज लिमिट रहने वाली है। रिलैक्सेशन आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ आपको रिलैक्सेशन प्रोवाइड होने वाला है। और जो इसको अप्लाई करने का लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर डायरेक्टली इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप इजीली फिलअप कर सकेंगे। एप्लीकेशन फीस के चार्जेस की बात करें तो जो भी कैंडिडेट जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हैं उनके लिए यहाँ आपको जो टोटल एप्लीकेशन फीस के चार्जेस पे करना है वो ग्यारह सौ अस्सी रुपये एप्लीकेशन फीस के चार्जेस पे करना है। जो आपकी फीस रहने वाली है वो यहाँ आपको एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फीस के चार्जेस रहने वाले हैं। प्लस यहाँ आपको जीएसटी के यहाँ आपको एक सौ अस्सी रुपये यहाँ आपको चार्जेस लगने वाले हैं। जिस तरीके से जो टोटल आपको एप्लीकेशन फीस के चार्जेस पे करना है ग्यारह सौ अस्सी रुपये एप्लीकेशन फीस के चार्जेस पे करना है। और जो अदर कैटेगरी में आते हैं S C S T, E ex serviceman, P W D या वुमेन कैंडिडेट में, उनके लिए यहाँ आपको कोई भी एप्लीकेशन फीस के चार्जेस भरने की ज़रूरत नहीं है। और जो यहाँ आपका सिलेक्शन प्रोसेस है वो ओनली रिटर्न टेस्ट के बेसिस पे आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। और जो यहाँ आपका रिटर्न टेस्ट होने वाला है वो एमसीक्यू बेस आपका रिटर्न टेस्ट रहने वाला है। मतलब इसके अंदर यहाँ आपको कोई भी नेगेटिव मार्किंग देखने को नहीं मिलने वाली है। टोटल यहाँ आपका फिफ्टी मार्क का यहाँ आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होने वाला है, उसके बेसिस पे ही आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। जो भी कैंडिडेट रिटर्न टेस्ट को क्लियर करेंगे उसके मेरिट के बेसिस पे ही आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। और यहाँ जो इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने वाला है वो थर्ड फरवरी 2023 से आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने वाला है। एंड जो इसकी लास्ट डेट रहने वाली है वो ट्वेंटी थ्री फरवरी 2023 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। और जो आपको एप्लीकेशन फीस के चार्जेस पे करने की जो लास्ट डेट रहने वाली है वो twenty four February two thousand twenty three last date रहने वाली है। एंड अगर आपके एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर कुछ करेक्शन आते हैं तो उसको आपको क्लियर करने की जो डेट रहने वाली है वो सेवन अप्रैल 2023 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। और जो भी यहाँ टेंटेटिव डेट है रिटर्न एग्जामिनेशन का और जो आपका डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट है वो ऑफिशियल साइट पर आपको देखने को मिलने वाला है। इसकी ऑफिशियल साइट भी मैं आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर दूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपके लिए प्रोवाइड कर दूंगा। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर डायरेक्टली एप्लीकेशन फॉर्म को आप इजीली फिलअप भी कर सकेंगे। इस तरीके से ये नोटिफिकेशन है। एंड इस नोटिफिकेशन के अंदर अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या डाउट रहते हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर से पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपके कमेंट की रिप्लाई करने की। एंड अगर आपको ये चैनल पर वीडियो हेल्पफुल लगे तो आप ये चैनल को इजीली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो सके।